Dhoni के ऊपर बड़ा आरोप लगाया। रिटायरमेंट के बाद भारतीय क्रिकेटर Manoj Tiwari ने cricket जगत में हाहाकार मचाया। तो गुरु, भारतीय क्रिकेटर Manoj Tiwari ने कल के दिन cricket से रिटायरमेंट का ऐलान कर दिया है, यानी कि अब वो आपको cricket खेलते हुए नहीं दिखेंगे। और इस रिटायरमेंट के बाद उन्होंने सनसनीखेज भैया आरोप भी लगाया है। रिटायरमेंट के बाद जो प्रेस वार्ता हुई वहां पर महेंद्र सिंह Dhoni के ऊपर उन्होंने बड़ा आरोप लगाया है और उस आरोप में साफ तौर पे इल्जाम लगाते हुए Manoj Tiwari दिख रहे हैं कि जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे उनका पोटेंशियल उभर कर सामने नहीं आ पाया, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर Manoj Tiwari बतौर क्रिकेटर फेल रहे, उसका कारण सिर्फ और सिर्फ वो महेंद्र सिंह Dhoni को मानते। अगर हम Manoj Tiwari के स्टेटमेंट पर गौर फरमाएं तो उन्होंने कहा कि मैं धोनी से पूछना चाहूंगा कि मुझे शतक मारने के बाद टीम से बाहर क्यों निकाला गया। मेरे पास भी कोहली और रोहित की तरह स्टार बनने की क्षमता थी, मगर मैं नहीं बन पाया। और जब कुछ खिलाड़ियों को आवश्यकता से ज्यादा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मौका मिलता है तो अपने समय को याद करके बुरा लगता है। तो ये वक्तव्य Manoj Tiwari ने रिटायरमेंट के बाद प्रेस वार्ता में दिया। इस वक्तव्य के बाद सनसनी मच चुकी है cricket जगत में, हाहाकार मच चुका है कि भैया Manoj Tiwari का कैरियर बर्बाद करने में महेंद्र सिंह Dhoni का हाथ है। ये Manoj Tiwari खुद मानते हैं, ये अपने आप में बड़ी बात है। क्योंकि अगर हम Manoj Tiwari के आंकड़े देखें अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, भैया वो बहुत प्रेरित करने वाले आंकड़े नहीं है। 12 मुकाबले उन्होंने ओडीआई मुकाबले खेले हैं भारत की तरफ से, 287 रन बनाया है, मात्र 26 का औसत है, एक शतक एक अर्धशतक। लेकिन जो वक्तव्य दिया है उसमें Manoj Tiwari का यह कहना है कि मैं जब वेस्टइंडीज खिलाफ 104 रन बनाया था तो उसके बाद मुझे क्यों निकाला गया टीम से। अगर महेंद्र सिंह Dhoni आज के कप्तानों की तरह जैसे खिलाड़ियों को मौके मिलते हैं आवश्यक से ज्यादा, उस तरीके से मुझे मौका देते, वो शतक मारने के बाद मुझे भारतीय टीम से बाहर नहीं निकालते, क्योंकि मैं कॉन्फिडेंस से लबरेज था और शायद अगले मुकाबले मैं खेलता भारत की तरफ से तो 2-3 शतक जड़ सकता था। मेरा जो पोटेंशियल, असलियत की पोटेंशियल थी वो उभर कर सामने आती, मैं भी कोहली और रोहित की तरह स्टार बन पाता। मगर महेंद्र सिंह Dhoni ने उस वक्त मुझे प्लेइंग 11 से बाहर कर दिया अगले मुकाबले में, जबकि मैंने शतक ठोका था और वो भी नाबाद था मैं। ये Manoj Tiwari का मानना है और ये जो मानना है ये गलत भी नहीं है, क्योंकि जब वेस्टइंडीज खिलाफ 104 रन Manoj Tiwari ने बनाए थे उसके बाद ये भारतीय टीम से नहीं खेल पाए। अगले मुकाबले में प्लेइंग 11 से इनको बाहर कर दिया गया, कई श्रृंखलाओं में इनको नहीं चुना गया, कंसीडर भी नहीं किया जाता था, प्लेइंग 11 में शामिल करना तो दूर, स्क्वाड में भी नहीं चुना जाता था। फिर बाद में इनको जिम्बाब्वे के खिलाफ चुना गया काफी सालों बाद। लेकिन जब ये शतक मारे थे जब ये शतक, जब इन्होंने अपना कॉन्फिडेंस पाया था, कॉन्फिडेंस से लबरेज थे, तब इनको बाहर निकाला गया। ये थोड़ा सा उस वक्त सवाल उठा रहा था महेंद्र सिंह धोनी के कैप्टेंसी पर, टैक्टिक्स पर, लेकिन अब हालात क्या है, ड्रेसिंग रूम में माहौल क्या है, धोनी की टैक्टिक्स क्या है भैया, कौन सा प्लान उनके साथ है, कौन कौन से खिलाड़ियों को वो भविष्य में लेकर चलना चाहते थे, वो सिर्फ और सिर्फ धोनी बता सकते हैं। Manoj Tiwari उस समीकरण में नहीं थे जिस वजह से उनको प्लेइंग 11 से बाहर किया गया। अब तिवारी का तो यही मानना है, और अक्सर अगर आप अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर देखेंगे तो वो सिर्फ और सिर्फ तिवारी ही नहीं नजर नहीं आएंगे ऐसे खिलाड़ियों के रूप में। आपको अंबाती रायडू का उदाहरण मिलेगा, आपको करुण नायर का उदाहरण मिलेगा जो तेहरे शतक के बाद बहुत मौके नहीं पा पाए। अंबाती रायडू जो फॉर्म में थे उसके बाद वर्ल्ड कप में मौका नहीं मिला, उनका कॉन्फिडेंस गिर गया, बुरी तरीके से गिरा। ऐसे कितने खिलाड़ी हैं, जयंत यादव जैसा खिलाड़ी जो शतक और 3-3 4-4 विकेट लेने के बाद अब भारतीय टीम में उनका कंसिडरेशन तक नहीं होता है। वेंकटेश अय्यर की बात करें तो जितने मुकाबले उन्होंने भारतीय टीम की तरफ से अभी तक खेला है T20 में, उसके बाद उनका चयन नहीं होता है, कंसीडर तक नहीं किया जाता है। नए नए खिलाड़ियों को फिर मौका मिलने लगता है। अभिमन्यु ईश्वरन जो अभी के हाल फिलहाल के एग्जाम्पल हैं भैया, लगातार उनको स्क्वाड में चुना जाता रहा, एक भी मुकाबला नहीं खिलाया गया, फिर एकाएक यहां पर जब मौका देने की बारी आई तो रजत पाटीदार समीकरण में आए। तो ऐसे एग्जाम्पल आपको अनेकों मिलेंगे। रणजी ट्रॉफी के जो खिलाड़ी हैं, जो होनहार भारतीय टीम के भविष्य हैं, उनको समीकरण में तो कुछ समयों के लिए रखा जाता है, फिर कब उनको समीकरण से बाहर कर दिया जाता है, उनको क्या स्पष्टीकरण दिया जाता है, ये किसी को कुछ नहीं पता। ये थोड़ा सा सवालिया निशान भारतीय सिलेक्टरों के ऊपर उठाता है, बीसीसीआई के ऊपर उठाता है कि ये जो भविष्य के सितारे हैं उनको वो कैसे नर्चर करते हैं और भैया स्पष्टीकरण वो क्या देते हैं जब बिना खिलाए बाहर कर दिए जाते हैं अच्छे प्रदर्शन के बावजूद। वो तो ipl आ चुका है कि खिलाड़ी अब थोड़ा सा अपने फैमिली की तरफ सुरक्षित रहते हैं कि पैसे मिल जाते हैं और वो समस्या नहीं रहती है। लेकिन जब Manoj Tiwari का युग था उस समय ipl उतना चरम पर नहीं था, उतने पैसे नहीं मिलते थे cricket से, तो चीजें थी। तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आप बताइएगा जरूर कि भैया Manoj Tiwari के साथ जो कुछ हुआ वो सही था या गलत था। महेंद्र सिंह धोनी ने शतक मारने के बाद जब उनको प्लेइंग 11 में नहीं शामिल किया तो भैया Manoj Tiwari के साथ वो क्या अन्याय था या फिर धोनी का अपना प्लानिंग था, अपने खिलाड़ी थे, कप्तान अपने हिसाब से अपनी टीम लेकर चलता है। कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर साझा करिएगा। मिलते हैं आपसे अगली रिपोर्ट में, तब तक आप अपना ध्यान दें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।